नमस्कार मैं मनीश और आप देख रहे हैं मिडिया दर्सन बिहार के पुर्व मुखमंत्री जीतनरा मांजी ने दो नवंबर को पटना के गांधी मैदान में बीपी एसी टियारी के जितने भी अभ्यारती चुले गए हैं सफल अभ्यारती को जो नियुक्ति पत्र बाटना है बिहार के मुखमंत्री नितीश कुमार के द्वारा उसे गलत हरा दिया है उन्होंने सिद्धे तोर पे कहा कि बीपी एसी टियारी में काफी गड़वडियां देखने को मिली है इसके बाबजूद अगर दो नवंबर को वह नियुक्ति पत्र बाटने जा रहे हैं तो यह कही है नहीं कहीं गलत है इसके लेकर के मैं बिहार के मुखमंत्री नितीश कुमार को एक पत्र लिखूँ गा और कहूंगा कि अभी न्युक्ति पत्र नहीं बाटी जो पिरक्रिया है इंदिये का अपना चुनाव में लगे हूए है, कहीं सब साठ्ची निए सब मकूत दिया जर है काम करने का, और क्रीक्षित को बड़ा करने का. और चुनाव के बाद हर जिला में, हर प्रांत में, जहां वाद करेंगे और इस बीट में कुछ एजन्सी से ऐसा आकलंद किया रहा है कि कौन ऐसा कंजन्सी में यहां कौन जीर सकता है यह सब की इस्थिकी को समझते हुए प्रेने नहीं लिया जाएगा अभी कोई नहीं दू नहीं कि आरजेडी के विधायक ने कभाया ती वह कालपनिक पातर है कि दीकि और अस्था को से मानिये तो पथर और ने तो भर्वान यही मानेता है कि लोग मीटी को भी भर्वान मान करके लोग प्रिया करते हैं अग हिंदुस्तान एक आईसा देश है जो आस्था का वहां तो हम नम अलग वाट आप नमा एया लाग वाट लेकिन कोई मांते हैं उसे के आस्था प्ठेस नहीं पो हम्टाना करने अगर ऐसा हुथ है वह कहें कि हम नहीं मानते हो लेकिन दुनिया मान रही है वैशे शीज को उनको वर्जन खरना चाहिए अपने बपतब अधिरी क करता है तो उसी रूप में काम करता है और जीस प्रदीती से काम लेता है उसी प्रदीती में विश्वास करता है तो आर येदी का सवाल है आर येदी का आज जो प्राद इकलाब हम लोग देख रहे हैं तो लगभग उनके बातों से मिलते हैं तो वैसी प्रदीती में वो व्यक्तिगर्द थोड़े कुछ कह रहे हैं वो तो पार्टी का ही एक रच्छ सी ध्यानत है और उसी क्याधार पर लो है वह कुछ बच्छी बात नहीं बोलते हैं है ऐसा मैं मानता हूं तो आपने सुना जीतन रामांजी सीधे तोर पर यह कहते हुए नजर आ रहे हैं कि मैं बीपी एसी कार्याले में भी एक पत्र भेजूंगा जहां यह बतलाने का प्रयास करूंगा कि किस प्रकार से अनियमि नियुकती पत्र बाटने जा रहे हैं वो नियुकती पत्र नहीं बाटे इसके लेकर के भी मैं उनके पास एक पत्र लिखूंगा इस तरह के तमाम के लिए देखते रहें मेडिया दर्सन धन्यवाद